नमस्कार, मैं doctor Vishal Kumar Chaurasia, director liver transplant hepatobiliary GI surgery at Venkateshwar hospital Delhi. आज हम लीवर सिरोसिस और उसके होने वाले रीजंस पे बात करेंगे। लीवर सिरोसिस लीवर में होने वाली एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बीमारी है जिसके बारे में हमें पता होना बहुत ज़रूरी है। लीवर सिरोसिस में लीवर जो है वो हार्ड हो जाता है या फाइब्रोसिस हो जाती है, जिसकी वजह से लीवर अपना नॉर्मल जो बॉडी के अंदर फंक्शन है वो नहीं कर पाता। नॉर्मल फंक्शन ना होने की वजह से लीवर की जितने भी फंक्शन है वो अफेक्ट होते हैं और पेशेंट को कई तरीके की परेशानियाँ होती हैं। अर्ली स्टेज में ये परेशानियाँ weakness, tiredness, lack of appetite और लैक ऑफ स्लीप के रूप में मैनिफेस्ट कर सकती है। लीवर सिरोसिस के जो प्रमुख कारण हैं वो हैं वायरल हेपेटाइटिस, जैसे कि हेपेटाइटिस बी या सी, इथेनॉल ड्रिंकिंग यानी कि अत्यधिक मात्रा में जो लोग लंबे समय तक अल्कोहल का सेवन करते हैं उन्हें लीवर सिरोसिस हो सकती है। और इसका जो तीसरा कारण है, सबसे ज़्यादा जो हमारे यहाँ देखा जाता है वो है नैश, या इसे जिसे हम फैटी लीवर के रूप में भी जानते हैं। लीवर सिरोसिस अगर अर्ली स्टेज में हमें पता चल जाए तो उसे रोका जा सकता है दवाइयों के ज़रिए या लाइफस्टाइल चेंजेस के ज़रिए। हेपेटाइटिस बी और सी के लिए हमारे पास बहुत अच्छी दवाइयाँ उपलब्ध हैं जिसका सही समय पे इलाज शुरू करके हम लीवर सिरोसिस को कंट्रोल कर सकते हैं या अर्ली स्टेज में उसे रिवर्स भी कर सकते हैं। जिन पेशेंट्स का लीवर अल्कोहल ड्रिंकिंग की वजह से डैमेज होता है और अगर हमें सही समय पे इसके बारे में जानकारी हो तो उसे अल्कोहल ड्रिंकिंग स्टॉप करके पेशेंट्स को रिफॉर्म करके उसको कम्प्लीटली रिवर्स भी किया जा सकता है। अगर नैश या फैटी लीवर की वजह से जो लीवर डिजीज़ डेवलप होती है उसे अगर हम अर्ली स्टेज में पकड़ लें तो लाइफस्टाइल चेंजेस और दवाइयों के ज़रिए भी उसको रिवर्स किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि लीवर सिरोसिस अगर अर्ली स्टेज में डिटेक्ट नहीं हुई तो दवाइयों से उसका इलाज नहीं हो पा रहा तो उसके लिए कोई रास्ता नहीं है। अगर लीवर डिजीज़ एंड स्टेज में प्रोग्रेस करती है तो उसके लिए भी हमारे पास इलाज उपलब्ध होता है जिसे हम लीवर ट्रांसप्लांट के नाम से जानते हैं। धन्यवाद।